जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आप सभी को एसएससी जीडी भर्ती का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था। तो आप सभी को पता है एसएससी जीडी की भर्ती आ गई है और आप सभी के लिए एसएससी जीडी में पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट के लिए भर्ती आ गई है। साथियों, आपको बताया गया था कि एसएससी जीडी में आप सभी के लिए चालीस हज़ार पदों पर भर्ती आने को है, बट साथियों पच्चीस हज़ार ही भर्तियाँ देखने को आपको मिलने वाली है। साथियों, इसमें कुछ चेंजेस भी किया गया है एसएससी जीडी की भर्ती में। आप जो पिछले पेपर दिए होंगे एसएससी जीडी के, पिछली वैकेंसी आपने क्वालिफाई की होंगी या फिर पेपर दिए होंगे, तो उन उन सभी को लेकर इसमें बहुत से चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं एसएससी जीडी में। ठीक है साथियों, तो आप सभी को पता है कि इसमें सिंपल टेंथ पास आपका लिया जाता है और साथ ही इसमें बहुत से चेंज किए गए हैं। सबसे पहले आपको मैं सॉरी कहना चाहूँगा, मैं दो तीन दिन से आपके लिए वीडियो नहीं बना पाया, साथ ही कुछ प्रॉब्लम थी करके वीडियो नहीं बना पाया, पर आपको अब बैक टू बैक मेरे चैनल पर वीडियो देखने को मिलने वाली है। साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस बार जो एसएससी जीडी में बहुत से बदलाव किए गए हैं, तो इसकी ए टू जेड जानकारी मैं अपनी इस वीडियो पर देने वाला हूं। आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह एसएससी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। आप सभी इसको डाउनलोड भी कर सकते हो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके, या फिर आप मेरे telegram ग्रुप को ज्वाइन करे हुए वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो ये देखिए, ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। और साथियों, आप सभी को पता होगा कि इसकी जो है सबमिशन एप्लीकेशन जो अप्लाई डेट है वो सत्रह तारीख से स्टार्ट हो गया है और आपका जो लास्ट डेट रहने वाला है इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को रहने वाला है। मतलब आपको पूरा एक महीना दिया हुआ है, तो आप आराम से इसको भरिएगा और अच्छी पोस्ट जाके उसमें चुनिएगा और उसको अप्लाई कीजिएगा। ठीक है, तो इतने सारे आपका लास्ट डेट रहने वाला है। साथियों, यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें कौन कौन सी पोस्ट के लिए आपकी भर्तियाँ निकली हुई है। ठीक है, यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बीएसएफ के लिए भर्ती आई हुई है, एससी के लिए दस सौ छब्बीस है, एसटी के लिए छः सौ तीन है और ओबीसी के लिए चौदह सौ तिरपन है, ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ इकतालीस है और यूआर के लिए है छब्बीस सौ नब्बे, छब्बीस सौ नब्बे। टोटल पोस्ट आपको चौंसठ सौ तेरह देखने को मिलने वाली बीएसएफ में। फीमेल कैंडिडेट के लिए अलग रखा गया है, एसटी एससी ओबीसी के लिए आप देख सकते हो, उसमें टोटल पोस्ट है सात हज़ार पाँच सौ पैंतालीस पोस्ट है। सीआईएसएफ की है, आप देख सकते हो, आप जो सी कैटेगरी में आते हो तो आपकी कितनी पोस्ट आई हुई है। सीआरपीएफ में आपका कोई भी वैकेंसी नहीं निकला हुआ, आपको मैं बताऊंगा क्यों नहीं निकला हुआ है। एसएसबी में भी आपकी पोस्ट आई हुई है, आईटीबीपी में भी, एआर में भी और एनआईए में भी आपको कोई भी पोस्ट देखने को नहीं मिलने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पे दो पोस्ट आपकी है, सीआरपीएफ और एनआईए में आपकी कोई भी पोस्ट नहीं आई हुई है। ठीक है साथियों, सबसे पहले तो आप देख सकते हो ये दो पोस्टों पर आपकी भर्तियाँ नहीं हुई हैं, मतलब ये आपको चेंजेस किया गया है। अब क्यों नहीं हुई है साथियों, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर बताऊंगा इसमें क्यों भर्ती नहीं आई है सीआरपीएफ की करके। ठीक है, इसमें नौजवान की भर्ती क्यों नहीं लिया जा, लिया जा रहा है करके, और एनआईए में भी आपकी पोस्ट नहीं आई हुई है। ठीक है, तो आपकी मैं सबसे पहले मैं आपको बताया था कि जो अभी पिछले बहुत से बहुत से जो नोटिफिकेशन आए हुए हैं किसी भी न्यूज़ एम्प्लॉयमेंट की तरफ से, तो आप सभी को बताया गया था कि चालीस हज़ार पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है एसएससी जीडी में। बट साथियों आपको इसके आधी भी देख आधी देखने को मिली, पच्चीस हज़ार तो आपको समथिंग समथिंग पोस्ट देखने को ही मिली है, ठीक है। तो आधी पोस्ट आई हुई है, समझ लो कि अभी और पोस्ट अब जैसे कि अगले जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपको और पोस्ट देखने को मिलने वाली है। बट साथियों अभी जो है आपका जो दो दो पोस्ट पर आपकी भर्ती नहीं आई हुई है, सबसे पहली बात तो ये है। और सेकंड है साथियों, यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर चेंज किया गया है यहाँ पर भर्ती को लेकर। हम पहले इसमें बात कर लेते हैं age लिमिट की, तो आप सभी को पता है एस टी एस सी को आपको अठारह से तेईस ईयर तक ही लिया जाता है, बट साथियों इनको फाइव ईयर की छूट दी जाती है। और ओबीसी वालों का जो है साथियों इसमें इसमें भी अट्ठाईस से अठारह से तेईस ईयर तक रहता है और इनको भी तीन ईयर की छूट दी जाती है, ठीक है। एस टी एस सी वाले को फाइव ईयर की है और ओबीसी वाले को थ्री ईयर की छूट दी जाती है। और यहाँ पर एक्स सर्विस मैन को थ्री ईयर की छूट है, आप देख सकते हो, ये एक्स सर्विस मैन होंगे तो आपको इसमें छूट दिया गया है और भी दिया गया है, आप यहाँ देख सकते हो childrens are respected Gujarat university करके यहाँ पे दिया हुआ है। आप यदि इस कैटेगरी में आते हो तो आपको फाइव ईयर की और इसमें एट ईयर की छूट दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, अब हमने आपको बता दिया कि एज आपका कितना कितना लिया गया है और जनरल वाले को कोई भी यहाँ पे छूट नहीं दी जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गया एज का। अब हम बता देते हैं एनसीसी सर्टिफिकेट वालों को जो है इसमें बोनस भी दिया जाता है, ठीक है। बोनस मार्क्स दिया जाता है। एनसीसी सी सर्टिफिकेट को पाँच परसेंट ऑफ दिया जाता है मैक्सिमम मार्क्स में, और एनसीसी बी सर्टिफिकेट वाले को तीन परसेंट है और एनसीसी ए सर्टिफिकेट वाले को दो परसेंट की छूट यहाँ पे दिया जाता है एग्जामिनेशन में, ठीक है साथियों। और हम इसमें फीस स्केल की बात कर लेते हैं साथियों, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एस टी एस सी वालों का कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगने वाला है। ओबीसी वालों का जो है सौ रुपये आपका लगने वाला है, ठीक है। ओबीसी वालों का हंड्रेड रुपीज़ लगेगा और ईडब्ल्यूएस वालों का बाकी आपका नहीं लगने वाला है। अब यहाँ पर सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन की बात कर लेते हो तो आप देख सकते हो आपका जो नियर बाई आपका जो रहेगा सेंटर रहेगा, आप उसको वहाँ पर अप्लाई कर दीजिएगा। बहुत सारे सेंटर दिए हुए हैं, आप इसको देख लीजिएगा और जब आप फॉर्म फिलअप करिएगा तो यहाँ पर अप्लाई कर दीजिएगा। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं साथियों सिलेबस के बारे में, आपका जो है कौन कौन सा सिलेबस मांगा हुआ है करके। सबसे पहले पार्ट ए आपका जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग का रहने वाला, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन रहने वाले हैं, पच्चीस मार्क्स के रहने वाले हैं, ठीक है। फिर पार्ट बी में आपका general knowledge and general awareness रहने वाला है, ये भी पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस मार्क्स के, ठीक है। और पार्ट सी में आपका एलिमेंट्री मैथमेटिक्स पूछा जाएगा, ये भी पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस मार्क्स के। और पार्ट डी पर हिंदी या इंग्लिश आपको दिया होगा, आपको दोनों में से एक करना होगा, इसके भी पच्चीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। आपको टोटल नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा साथियों। और एक बात, इसमें क्या चेंज दिया हुआ है, अब मैं इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये आपके लिए जानने की। साथियों आप अभी पिछले पेपर दिए होंगे एसएससी जीडी का, तो उसमें कोई भी माइनस मार्किंग नहीं थी, ठीक है। लेकिन अब इस बार का जो पेपर होगा इसमें आपको माइनस मार्किंग दी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हो साफ साफ निर्देश दिया हुआ है। There will be negative marking of zero point two five marks of each wrong answer. Candidate are Therefore advice to keep this in mind while answering the question. साथियों यहाँ पर दिया हुआ है मतलब आपका 0.25 की जो है निगेटिव मार्किंग रहेगी। मतलब कि साथियों यदि आप चार, मतलब आप चार क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक सही वाला जो क्वेश्चन रहेगा वो भी आपका गलत हो जाएगा। मतलब 0.25 की माइनस मार्किंग है तो आप चार गलत करोगे तो आपका एक सही वाला आंसर जो है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका पहले ही निर्देश दिया हुआ है, तो ये बदलाव किया गया है साथियों यहाँ पर कि आपका जो है माइनस मार्किंग रहने वाला है करके। अब हम फिजिकल स्टैंडर्ड की बात कर लेते हैं तो आप सभी को पता है S S C G D five point twenty four kilometre आपका रनिंग करता करवाता है, ठीक है। 24 मिनट में आपका रनिंग करवाता है 5 किलोमीटर, और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर रहता है साढ़े आठ मिनट की, साढ़े आठ मिनट का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए रेस आपका होने वाला है मेल के लिए है और फीमेल के लिए, ठीक है। देख, देख सकते हो आप यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड मांगा हुआ है। अब हम हाइट की बात कर लेते हैं साथियों, तो हाइट 170 सेंटीमीटर मेल का रहने वाला है, ठीक है, और फीमेल के लिए आपका जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहने वाला है। और एस टी एस सी वालों के लिए अलग से इसमें प्रावधान रखा गया है। और यहाँ पर देख सकते हो एस टी एस सी वालों के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ पचास centimetre. All scheduled tribute candidate of north eastern वालों के लिए, एस टी एस सी वालों के लिए एक सौ सत्तावन, एक सौ सैंतालीस। यदि आप इनमें से बिलोंग करते हो तो आप अपनी हाइट देख सकते हो, फीमेल और मेल आप ये notification में अच्छे से आपका देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर और आपको जानकारी देता हूँ वेट आपका क्या होना चाहिए, ठीक है। आपका जो साथियों आप सभी को पता है कि वेट आपका जो है आजकल हाइट के हिसाब से आपका वेट लिया जा रहा है, ठीक है। आप जितनी हाइट होगी उसके हिसाब से आपका वेट मांगा जाएगा। तो ये था साथियों पूरी जानकारी मैंने आपको दे दिया हूँ। इसमें दो तीन चेंजेस किए गए हैं, आप देख सकते हो। तो ये पूरा notification आप भी देख सकते हो। यहाँ पर मैंने आपको बताया था एनसीसी सर्टिफिकेट का आपका बहुत ही बोनस पॉइंट आपको मिलने वाला है, यदि आपके पास होगा तो बहुत ही ज़्यादा आपको बोनस मिलने वाला है, ठीक है। और आपको मैं बता दूं कि इसमें देखिए आप देख सकते हो कौन कौन सी वैकेंसी है, B S F, C I S F, S S B, I T B P, Assam rifle और एस एस एफ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये पूरा notification है, बहुत ही बड़ा notification साथियों, आप इसमें देख सकते हो आराम से आप, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और पूरी ए टू जेड जानकारी आप अपने मोबाइल पर इसको पढ़ सकते हो और बहुत ही सावधानी से फॉर्म कीजिएगा। और आपका हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है, आप देख सकते हो। यहाँ पर आप हेल्प, हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल कर सकते हो और आप जानकारी ले सकते हो। तो साथियों यही थी पूरी जानकारी। आपको दो चेंजेस देखने को मिल गए हैं इसमें, दो तीन चेंजेस। नंबर पहला कि आपको दो पोस्ट पर भर्ती नहीं आई हुई है। नंबर सेकंड साथियों आपका जो है इस बार, इस बार एसएससी में माइनस मार्किंग रहने वाला है। आपको देखा होगा पिछली जो वैकेंसी थी एसएससी जीडी की उसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं थी, पर इस बार माइनस मार्किंग आपको देखने को मिलने वाली है, ठीक है। तो अच्छे से तैयारियाँ कीजिएगा। आई होप कि आप सभी सिलेक्ट हो जाए एसएससी जीडी की भर्तियों में। अच्छे से तैयारियाँ कीजिए और आप जल्द से जल्द फॉर्म फिलअप कर दीजिए ताकि लास्ट में आपको जाके सर्वर का प्रॉब्लम ना हो, ठीक है साथियों। जय हिंद, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।